So hello friends, welcome back to in this video. So आज के इस वीडियो में हम जनरल नॉलेज के क्वेश्चन देखेंगे एंड साथ ही साथ कुछ करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चन हैं एंड ये सभी के सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप जैसे ही क्वेश्चन देखते जाओगे आपको पता चलेगा कि कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज पॉलिटी के भी क्वेश्चन है एंड हिस्ट्री के भी क्वेश्चन है एंड उसके साथ साथ और कुछ जो हो सकता है उसके भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप अगर क्वेश्चन देखोगे तो आपको पता चलेगा कि कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुछ तो ऐसे बेसिक फैक्ट्स है जैसे कि उत्तर प्रदेश की आधिकारिक भाषा क्या है, उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ा राज्य क्या है, ठीक है ना। तो इस तरीके से सॉरी जिला क्या है, मतलब जो सिटी है वो कौन सा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज के, एंड जियोग्राफी का भी क्वेश्चन है। तो सभी के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे यहाँ पर। मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यार इस पर इसके पहले तीन से चार जो वीडियो है प्रिपरेशन की 2022 की वो आपको मिल जाएगी, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड साथ ही साथ आप जाकर देख सकते हो वीडियो में या फिर प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हो जितनी भी वीडियोस हैं। एंड इसकी PDF के लिए आप क्या कर सकते हो, टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। PDF तो आपको मिल जाएगा बट आंसर के लिए आपको वीडियो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो PDF आपको इसके पहले वाली जो वीडियो है उनकी भी PDF आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पर। तो या तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए अगर आपको ये PDF चाहिए तो, एंड वीडियो तो ऐसे भी देखनी पड़ेगी फॉर आंसर। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये क्वेश्चन था जहाँ पर हमने छोड़ा था, तो ये था 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर। तो ये क्वेश्चन मैंने करा दिया है। तो अगर आपने पिछली वीडियो देखी होगी तो इसका आंसर आप दे पाएंगे, तो इसका आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में। चलिए आज के क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में लोकसभा की कुल कितनी सीट है। उत्तर प्रदेश में लोकसभा की कुल कितनी सीट है? 80 सीट है, 90 सीट है, 70 सीट है या फिर 70 सीट है, या फिर 70 70 दो हो गया। तो देखो फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश में लोकसभा मतलब कि उत्तर प्रदेश में वैसे लोकसभा की सीट कितनी होती है, मतलब कि लोकसभा में तो टोटल सीट कितनी होती है तो आप सभी को पता है। तो ये पूछ रहा है कि उत्तर प्रदेश में से कितने लोग ऐसे हैं जो लोकसभा में सिलेक्ट होकर जाते हैं, तो वो है 80, ठीक है। एंड सबसे ज़्यादा जो सीट है वो उत्तर प्रदेश में ही है, 80 सीट। एंड अभी देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड, कह रहा है कि गांधी जी को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा था। देखो सबको पता है कि गांधी जी को राष्ट्रपिता बोला जाता है, बट सबसे पहले राष्ट्रपिता कहा किसने था? सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, ए और बी दोनों ने कहा था, या फिर ए और इनमें से कोई नहीं। देखो अगर हम बात करें फ्रेंड्स, सबसे पहले गांधी जी को राष्ट्रपिता कब बुलाया गया था, तो ये बुलाया गया था लगभग 1944 के आसपास, 4 जून 1944 में, ठीक है। किसने बुलाया था? सुभाष चंद्र बोस जी ने बुलाया था सबसे पहले 4 जून 1944 को। सिंगापुर में वो थे, तो वहां से इन्होंने इनको रिप्रेजेंट किया विथ राष्ट्रपिता, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे ये वाला क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, करा कि किस आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों दोनों द्वारा समर्थन मिला।
देखो आपको पता होगा कि कुछ देर कुछ समय बाद चल के जो हिंदूवाद एंड मुस्लिमवाद अलग अलग हो गए थे। हालांकि कुछ आंदोलन ऐसे थे जिनको दोनों का समर्थन मिला था, तो आपको इनमें से बताना है कि वो कौन सा आंदोलन है जिसमें से दोनों का बराबर समर्थन मिला था। असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन या फिर इनमें से कोई नहीं। देखो फ्रेंड्स वो था असहयोग आंदोलन, ठीक है। तो असहयोग आंदोलन था जिसमें हिंदू और मुस्लिम दोनों का समर्थन मिला था, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में राज्यसभा की कुल कितनी सीट है। अगर ऐसे पूछे कि राज्यसभा की कुल कितनी सीट है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि आप तो सोचोगे कि उत्तर प्रदेश में तो विधानसभा विधान परिषद होता है, तो ये राज्यसभा कहाँ से पूछ लिया। ये राज्यसभा इसलिए पूछ रहा है कि यहाँ से राज्यसभा में कितने लोग जाते हैं, यानी कि सेंटर की जो गवर्नमेंट होती है वहाँ उत्तर प्रदेश के कितने लोग जाते हैं वो बताना है। तो भैया उत्तर प्रदेश में जो राज्यसभा के टोटल जाते हैं वो जाते हैं इकतीस लोग, ठीक है। तो थर्टी वन इसका राइट आंसर हो जाएगा, इकतीस, यानी कि उत्तर प्रदेश में राज्यसभा की इकतीस सीट है, लोकसभा की अस्सी सीट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि क्षेत्रफल के हिसाब से उत्तर प्रदेश कितने नंबर पर है। आपको बताना है कि क्षेत्रफल के हिसाब से उत्तर प्रदेश कितने नंबर पर है, चार नंबर पर, तीन नंबर पर, दो नंबर पर, एक नंबर पर। अगर हम बात करें जनसंख्या के हिसाब से तो जनसंख्या के हिसाब से नंबर वन पर है उत्तर प्रदेश, लेकिन अगर हम बात करें क्षेत्रफल के हिसाब से तो वो है नंबर चार पर। मैं एक चीज़ बता दूं फ्रेंड्स, इस वाली PDF में एक थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई है, ठीक है। तो आपको ऐसे आप अगर समझ पाओ तो समझ लो, ऐसे हर एक PDF में नहीं हुई है, बाकी जितनी पीडीएफ्स हैं सब सही हैं, केवल इसी में थोड़ी सी ये जो फॉर्मेटिंग है थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है। तो आप देखना, आपको आंसर से मतलब है, क्वेश्चन से मतलब है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। PDF के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, आपके एक दो डाउट होंगे तो वो मैं बीच क्लास में ले लूँगा कभी ना कभी, ठीक है। तो प्लीज़ अच्छे से देखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, कह रहा है कि राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्यों को नामित किया जाता है। मतलब कि देखो राष्ट्रपति जो होता है वो कुछ संसद को नामित कर सकता है, जैसे कि मान लीजिए पाँच सौ तिरालीस या फिर पैंतालीस के आसपास सीट होती है लोकसभा में, एंड राज्यसभा में जितनी भी सीट होती है उससे ज़्यादा, मतलब उससे क्या कर सकते हैं, ये ज़्यादा लोगों को नॉमिनेट कर सकते हैं। तो कितने लोगों को नॉमिनेट कर सकते हैं, वो कर सकते हैं भैया यहाँ पर बारह लोगों को, ठीक है। तो बारह लोगों को नॉमिनेट ये कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा की कितनी सीटें हैं। आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश में अभी मैंने बताया, देखो एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, अगर आप पॉलिटी पढ़ते होंगे तो आपको पता होगा, एक होता है सेंटर, एक होता है स्टेट। तो सेंटर जो होता है उसमें होता है लोकसभा एंड राज्यसभा, एंड स्टेट जो होता है उसमें होता है विधानसभा एंड इसमें होता है विधान परिषद, ठीक है। तो लोकसभा जो होती है वो लगभग विधानसभा के बराबर होती है एंड विधान परिषद जो होती है वो राज्यसभा के बराबर होती है। तो अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश में विधानसभा की कितनी सीटें हैं, क्या 403 सीट है, 405 सीट है, 406 सीट है या फिर 407 सीट है? तो आप बोलोगे कि जो उत्तर प्रदेश में विधानसभा की सीट है वो है भैया 403 सीट, ठीक है। तो 403 सीट क्या है उत्तर प्रदेश में विधानसभा की। अभी यहाँ पर पूछ रहा है कि उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की कितनी सीटें हैं, तो उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की सीटें क्या 100 हैं, 90 हैं, 60 हैं, 80 हैं। तो अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश में विधान परिषद के कुल कितनी सीटें हैं, तो 100 को सीटें हैं। देखो भाई ये सभी के सभी क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चन है एंड मैं इसलिए विधानसभा विधान परिषद साथ ही लेकर आया हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। अगर विधानसभा बोले तो 403, विधान परिषद बोले तो 100, तो आपको कन्फ्यूज नहीं होना है, ठीक है। इसलिए फ्रेंड्स मैंने दोनों क्वेश्चन साथ में लेकर आया हूं एंड ये सभी के सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो सभी लोग अच्छे से देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन है, कह रहा है कि पहले वित्त आयोग का गठन हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ साठ में। तो सबसे पहले फाइनेंस कमीशन का गठन कब हुआ था आपको ये बताना है। तो अगर हम बात करें सबसे पहले वित्त आयोग का गठन, तो वो होता फ्रेंड्स उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यावन में सबसे पहले वित्त आयोग का गठन हुआ था। एंड यार अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा राज्य कौन, सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश तो स्वयं एक राज्य है भैया। उत्तर प्रदेश का अगर हम सबसे बड़ा शहर की बात करें, क्या कानपुर है, क्या लखनऊ है, क्या प्रयागराज है, क्या बनारस है? तो देखो फ्रेंड्स यहाँ पर ये नहीं पूछ रहा है कि किस हिसाब से सबसे बड़ा राज्य है, तो यहाँ पर मैं फ्रेंड्स बता रहा हूँ क्षेत्रफल वाइज। तो क्षेत्रफल वाइज जो सबसे बड़ा राज्य है वो लखनऊ है। एंड अगर बात करें जनसंख्या वाइज, तो जनसंख्या वाइज है जो भैया प्रयागराज या फिर बनारस, दोनों में से एक है। कौन है बता देना, मैं होमवर्क आपको दे रहा हूँ, क्या प्रयागराज है या फिर बनारस है, दोनों में से एक तो कंफर्म है। बताना आप कमेंट बॉक्स में, गूगल पे जाकर सर्च करो या फिर अगर आपके पास है तो वो भी सर्च करके चेक कर लो। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, उत्तर प्रदेश की आधिकारिक भाषा क्या है? उत्तर प्रदेश की आधिकारिक भाषा हिंदी है, उर्दू है, इंग्लिश है, ए और बी दोनों है। तो देखो फ्रेंड्स हर एक स्टेट की जो होती है वो आधिकारिक भाषा जो होती है, एडमिनिस्ट्रेटिव लैंग्वेज जो होती है वो अलग अलग होती है। तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश की हिंदी है एंड उर्दू दोनों है, तो ए और बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जैसे कि नागालैंड की इंग्लिश होती है एंड बहुत ऐसे अलग अलग स्टेट होते हैं उनकी अलग अलग लैंग्वेज होती है।
मतलब कि अगर उस राज्य में कोई भी चीज़ होती है सरकारी स्तर पर तो वो इंग्लिश में सारा कुछ दस्तावेज लिखा जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह देख लेते हैं। कह रहे कि भारत के राष्ट्रपति के पास आपातकाल का अधिकार है। आपको आपातकाल तो पता ही होगा, जब फ्रेंड्स लगा था उन्नीस सौ छिहत्तर या सतहत्तर के आसपास इंदिरा गांधी ने आपातकाल घोषित किया था। तो आपातकाल कितने प्रकार के लग सकते हैं? तीन प्रकार के, दो प्रकार के, एक प्रकार के या फिर चार प्रकार के। तो देखो फ्रेंड्स मैं बता दूं आपातकाल कितने प्रकार के लग सकते हैं, तीन प्रकार के लग सकते हैं। एक तो लग सकता है आंतरिक विरोध की वजह से आपातकाल, एक बाहरी विरोध की वजह से आपातकाल एंड एक फाइनेंस मतलब कि अगर रूप फाइनेंस वित्तीय आपातकाल, मतलब कि अगर रुपया कम हो जाए या फिर फाइनेंस कम हो जाए गवर्नमेंट के पास तो आपातकाल लगा सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है कि 2020-21 के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जीडीपी कितनी है? दो सौ चालीस, दो सौ साठ, दो सौ सत्तर, दो सौ अस्सी। वैसे तो दो हज़ार दो सौ बाईस इक्कीस बाईस करना था फ्रेंड्स, बट चलिए कोई बात नहीं है, मैं एक हम एक साल देख लेते हैं पहले वाला। तो यहाँ पर अगर हम बात करें फ्रेंड्स तो 260 बिलियन इसका राइट आंसर हो जाएगा। 260 बिलियन को अगर आप कन्वर्ट करोगे डॉलर में, सॉरी रुपया में, तो लगभग हो जाएगा 19 लाख या फिर 20 लाख के आसपास, 20 लाख करोड़ के आसपास हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 15 है, कह रहा है कि राष्ट्रपति का अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू रहता है? तो राष्ट्रपति जो अध्यादेश लगाता है, अध्यादेश होता है फ्रेंड्स, कोई भी जैसे कानून बनाना है तो उसे अगर वो इमरजेंसी में है तो उसे तुरंत लागू कर देते हैं, बाद में जो संसद होती है उसे पारित करती है। तो छः महीने, एक साल, चार महीने या फिर दो साल, तो अध्यादेश जो जारी मतलब होता है वो छः महीने के लिए होता है। अगर छः महीने में पारित नहीं हुआ तो वो अध्यादेश निरस्त हो जाएगा। अगर अध्यादेश जारी हो गया तो मतलब कि कानून तभी से बनने लग जाते हैं, लेकिन उसको पास कराना जरूरी होता है लोकसभा राज्यसभा दोनों में। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वीवीआईपी क्वेश्चन। अगर आप पॉलिटी पढ़ते होंगे तो आज तो आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छे क्वेश्चन आए हैं। एंड वैसे तो करंट मतलब हम उसमें जनरल नॉलेज के लिए तो पूछे ही पूछे जाते हैं। कह रहा है कि संसद में शामिल होता है राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, कि केवल लोकसभा राज्यसभा, केवल राज्यसभा, केवल लोकसभा। बहुत लोग देखते ही बोल देंगे ऑप्शन बी लोकसभा राज्यसभा, लेकिन ये गलत है फ्रेंड्स। मैं बात करूं अगर संसद में तो संसद में राष्ट्रपति भी आता है, तो यानी कि राष्ट्रपति, लोकसभा एंड राज्यसभा मिलाकर संसद बनते हैं, ना कि लोकसभा और राज्यसभा। क्योंकि लोकसभा एंड राज्यसभा जो कुछ भी पारित करता है उससे राष्ट्रपति जब तक मंजूरी नहीं देता है तब तक वो जारी नहीं होता, तब तक वो लागू नहीं होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। कह रहा है कि उत्तरी पूर्वी मानसून में किस प्रकार प्रदेश में वर्षा होती है, मतलब किस प्रदेश में सबसे पहले वर्षा होती है उत्तरी पूर्वी मानसून में? तमिलनाडु में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में या फिर महाराष्ट्र में? तो ये होती है फ्रेंड्स तमिलनाडु में। ठीक है, तमिलनाडु में उत्तर पूर्वी जो मानसून होती है, ये देखो भैया नॉर्थ, ये होता है साउथ, ये होता है ईस्ट, ये होता है वेस्ट। तो उत्तर पूर्वी क्या होता है ये, तो उत्तर पूर्वी जो मानसून होता है उसमें सबसे पहले यार उत्तर पूर्वी में दक्षिण पूर्वी होना चाहिए ना, चलिए कंफर्म कर लीजिएगा आप सभी। नेक्स्ट देख लेते हैं। उत्तर पूर्वी मतलब भैया कि जो जैसे मानसून उत्तर की तरफ चल रहा है, उत्तर से पूर्व की तरफ चल रहा है, वो होता है। संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप किस राज्य में स्थित है? संसार का जो सबसे बड़ा द्वीप है वो कहाँ स्थित है भैया? वो सॉरी, संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप कहाँ स्थित है? वो स्थित है मतलब भारत में। भारत के किस राज्य में? भारत के असम राज्य में स्थित है। एंड उसका नाम क्या है? उसका नाम है माजुली नदी द्वीप। किस नदी पर बना है? ब्रह्मपुत्र नदी पर बना है। तो संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप, द्वीप होता है फ्रेंड्स जो चारों तरफ पानी से घिरा हो, तो होता है माजुली नदी द्वीप, ब्रह्मपुत्र नदी पर बना है एंड असम क्षेत्र में आता है, मतलब असम राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारतीय मरुस्थल को क्या कहते हैं? आपने सुना होगा थार मरुस्थल, सहारा मरुस्थल, ए और बी दोनों, ए और बी दोनों नहीं, थार सहारा तो क्या बोलते हैं उत्तर प्रदेश के, सॉरी जो भारत के मरुस्थल हैं उनको क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? तो भारत के जो मरुस्थल हैं उनको बोलते हैं थार मरुस्थल, ठीक है। तो थार मरुस्थल वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ चलते हैं। कह रहा है कि सुनामी का मुख्य कारण क्या है? तो मतलब जो सुनामी आती है उसका मुख्य कारण बेसिकली क्या है? सुनामी कहाँ पर आती है? समुद्र में ज़्यादातर आती है, जहाँ से जैसे मान लीजिए ये पानी है तो ये पानी ऐसे ऊपर उठ जाता है, ठीक है, कई कई मीटर ऊपर उठ जाते हैं। तो उसका मुख्य कारण क्या होता है? समुद्री सतहों पर भूकंप। तो जो समुद्र के समुद्र की जो सतह होती है फ्रेंड्स वो नीचे होती है, काफ़ी हद तक नीचे होती है, तो उस पर भूकंप आता है जिसकी वजह से पानी में हलचल होती है और जो होता है पानी लहर के रूप में ऊपर उठ जाती है। अब क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, कह रहा है कि आईने अकबरी पुस्तक के लेखक कौन है? तो आईने अकबरी पुस्तक के लेखक हैं अबुल फजल, ठीक है, अबुल फजल इसके लेखक हैं। इसका शायद से मैंने क्वेश्चन करा भी दिया था। तो आज के वीडियो में रखते हैं इतना ही। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसकी पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। एंड मैंने यार हॉस्टल कट ऑफ की वीडियो बनाई, अगर नहीं देखा तो प्लीज़ देखिए, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें मैंने बताया कि आपको हॉस्टल के लिए कितने नंबर चाहिए इन allahabad university. तो उसमें मैंने llb वालों के लिए बताया है एंड बीए वालों के लिए बताया है, यानी कि यूजी एंड पीजी दोनों के लिए बताया है। इसके बाद मैं आ, मतलब बता दूंगा फ्रेंड्स बीएससी वालों के लिए, PhD वालों के लिए, बीएड वालों के लिए, लेकिन अगर आप बोलोगे तो ठीक है। तो आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।